नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। कहा जाता है तत् त्वम असि, और इसका मतलब है वो जो तत् है, जो एसेंस है, जो चाहिए इस दुनिया में शायद चमत्कार करने के लिए, वो तत् आप ही में है, आप ही है वो तत्। तो कभी अपने आप को अंडर एस्टिमेट मत करिए। You have all those qualities, you don't need a proof from anyone, you have that tat in you, that is for sure. हाँ, आप रियलाइज कर लीजिए, ये ज्यादा जरूरी है। आइए देखते हैं कि आज हमें क्या पढ़ना था न्यूज़पेपर में। ठीक ठाक खबरें हैं, क्योंकि सैटरडे संडे बहुत चीज नहीं रहता है और इलेक्शंस का टाइम भी चल रहा है। तो आइए देखते हैं क्या मिला अपने को। तो सबसे पहली चीज जो हमें दिखती है वो एक डेमोक्रेसी के बारे में है, और पिछला भी अभी इलेक्शन हुआ था, वहां पे भी हमने डेमोक्रेटिक एंगल उसका देखा। Voter turnout crosses 74% in Chhattisgarh and MP elections. That's a good thing. See, if the voter turnout is coming to be more than 74% or around 75%, मतलब ठीक-ठाक लोग अपने पावर को समझ पा रहे हैं वोटिंग के, और जो संविधान ने जो एक ढांचा बना के तैयार रखा है कि डेमोक्रेसी के हिसाब से चलनी चाहिए, वो ठीक-ठाक लग रहा है। एक चीज तो बदली कम से कम कि लोग कम से कम अपने पावर का यूज कर रहे हैं। हाँ, अब अगली चीज धीरे-धीरे तब बदलेगी कि इस पावर का यूज किसके इन्फ्लुएंस में करना है। अब जैसे जैसे अवेयरनेस, एजुकेशन ये सब बढ़ेगा, तो जो धीरे चीजें हैं कि वो पैसा चलता है पॉलिटिक्स में या कुछ और चलता है पॉलिटिक्स में, वो धीरे धीरे दूर होने लगेगा। And you will have a direct realization कि ये काम का इंसान है, इसको वोट दो। तो अभी धीरे धीरे ये भी चीजें बदलेंगी, but that's a good sign of democracy that the people are turning out and they are trying to vote. और इसकी इलेक्शन कमीशन ने इसके पीछे बहुत मेहनत की है, उसने बहुत सारे अवेयरनेस कैंपेन किए, बहुत एम्बेसडर्स को रखा कि आप इसको प्रमोट करें, और धीरे धीरे लोगों तक जब ये बात पहुंची कि हाँ वोटिंग करना ही एक बहुत बड़ा पावर है जो हमें मिला हुआ है संविधान द्वारा, तो शायद लोगों ने करना चालू किया। <clears throat> अगला जो न्यूज हमें पढ़ना था वो जुडिशरी से रिलेटेड है, और जुडिशरी से रिजर्वेशन का हमेशा से तालमेल चलता रहा है। हाईकोर्ट ने अभी क्वैश किया है, हरियाणा का एक ऑर्डर आया था, एक एक्ट आया था, जहां पे वो 75% ऑफ द प्राइवेट जॉब्स, जो तीस हजार रुपए से कम की जॉब्स थी, उसके 75% जॉब्स उन्होंने अपने नेटिव हरियाणा के लोगों के लिए रिजर्व कर दी थी। ये बात बहुत दिनों से चल रही थी, 2019 की बात है, अब जाके जजमेंट आता 2023 में। पॉइंट ये है कि आप रिजर्वेशन को किस हद तक लेकर जाना चाहते हैं, कौन से आर्टिकल्स हमारे पास हैं जो कि रिजर्वेशन की बात कर सकते हैं, क्या इसको करने से आपका आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 19 तक भंग नहीं होता? आपके संविधान में साफ लिखा हुआ है आप कहीं भी जाकर जॉब कर सकते हैं, आपको कोई बाध्यता नहीं है, बट फॉर सम एक्सेप्शंस जहां पे कुछ जगहों को बचाया जाता है। पर हरियाणा ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पे मैं किसी चीज को बचाऊं, वहां पे नॉर्मली सब मिला गुला है और वहां पे जाके किया जा सकता था। तो आर्टिकल 19 का तो साफ उल्लंघन था, जिससे शायद हम आर्टिकल 21 का भी रिलेशन निकाल सकें। तो यहाँ पे जो आर्टिकल 15 और 16 का यूज किया जा सकता है, हालांकि डोमिसाइल के बेसिस पे मना नहीं किया गया है, आप नहीं कर सकते, पर फिर भी आप शायद आर्टिकल 19, 21, 14 इसके तो विरुद्ध जाके ही कर रहे थे। अब जाके जजमेंट आता है, अब देखते हैं इसके आगे अब क्या होगा। पर खैर ठीक है, रिजर्वेशन एक ऐसी चीज रही है जो बहुत ही इमोशनल रही है हमारे भारत में।
पॉइंट ये है, is it giving the benefits? If yes, it should be allowed. पर वो ऊपर के लोगों को अगर बस लाभ मिल रहा है, नीचे तक नहीं पहुंच पा रहा है, तो कोई फायदा नहीं ऐसी पॉलिसी का। ये सिर्फ सब categorisation of caste, sub categorisation of people करेगी, इसका कोई जरूरत नहीं है। तीसरा जो आज हमें पढ़ना था वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड था, टेक्निकल टेक्सटाइल से रिलेटेड है। कहा गया इंडिया टारगेट कर रहा है 40 बिलियन आज डॉलर बाई टेक्निकल टेक्सटाइल्स। तो टेक्निकल टेक्सटाइल का ऑलरेडी एक मिशन हमारा चालू है, 2020-21 में एक मिशन चालू हुआ, cabinet committee on economic affairs से उसको लागू कर दिया है। टेक्निकल टेक्सटाइल है क्या? अब एक टेक्सटाइल है जो हम लोग पहनते हैं, कपड़े हैं, ये सब आपका एस्थेटिक पर्पस के लिए, this is not technical textile. Technical textile का दो पैमाना है, एक उसका एक फंक्शन होगा और उसकी एक एफिशिएंसी देखी जाएगी। फंक्शन का मतलब it has come for something like fire proof है वो, या हो सकता है उसकी एफिशिएंसी क्या है कि वो चीजों को बहुत अच्छे से मजबूती से पकड़ सकता है। जैसे लैंडस्लाइड अभी कहीं पे हुई है तो वहां पे अगर हम जियो टेक्सटाइल बांध देते हैं तो शायद वो गिरता नहीं। तो ये टेक्निकल टेक्सटाइल होते हैं जिनके फंक्शंस होते हैं, ये एस्थेटिक के लिए नहीं है। ऐसा नहीं कि आप पहन के उसको घूम पाओगे। केवलार होता है जो बुलेट प्रूफ होते हैं, तो ये सब आपके टेक्निकल टेक्सटाइल्स हैं। और हमारे पास लगभग 12 से 13 ऐसे टेक्नोलॉजी सेक्टर है जहां पे टेक्निकल टेक्सटाइल का यूज होता है। तो ठीक ठाक पैसा इसमें हम लोग इन्वेस्ट भी कर रहे हैं और ठीक ठाक पैसा आने की उम्मीद भी है। Let's see what happens now. पर टेक्निकल टेक्सटाइल का मिशन ऑलरेडी भारत में चल रहा है और इसकी डिमांड धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। तीसरा जो हमें पढ़ना था वो था फिलीपाइंस के सदर्न पोर्शन में आप अगर देखेंगे तो एक अर्थक्वेक आया और वहां पे दो लोगों की मौत भी हो गई। खैर फिलीपाइंस में अर्थक्वेक्स आते रहते हैं, उसका रीजन है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में फिलीपाइंस पूरा बना हुआ है। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर एक कॉमन नाम यूज किया जाता है कि पैसिफिक के पूरा एक सरकम करते हुए एक रिंग ऑफ फायर है, क्योंकि वहां पे पैसिफिक प्लेट जो है वो सबडक्ट हो रही है across all the plates near by. तो भले ही आप सुंडा प्लेट का बात करें, फिलिपाइन प्लेट का बात करें, आप ऊपर यूरेशियन प्लेट का बात करें, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट का बात करें या साउथ अमेरिकन प्लेट का बात करें, ये वहां पे नीचे सबडक्ट हो रही है। जहां सबडक्ट हो रही है वहां पे हमेशा ही वोल्केनोज बनते हैं और वोल्केनोज वोल्केनिक इरप्शन भी करते हैं, और चूंकि सबडक्शन हो रहा है तो अर्थक्वेक भी लगातार आता रहता है। एक एक दिन में वहां पे लगभग 400 से 500 अर्थक्वेक झटके आते रहते हैं, पर कभी बहुत बड़ा अगर झटका आ जाता है तो शायद हो सकता है बहुत बड़ी तबाही मचा जाए। तो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर फिर से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब आप नीचे कमेंट करके एक चीज बता दीजिएगा कि क्या पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में ही हवाई आइलैंड्स हैं या वो कहीं और हैं, नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगला जो क्वेश्चन था वो है इंटरनेशनल ऑर्डर का एक थीम आया है। Japan PM raises serious concerns about military activity in talks with Xi. तो जापान ने और चाइना ने मुलाकात की एपेक में। APEC is your Asia Pacific Economic Cooperation जो अभी चल रहा है। इसके तहत पहले बाइडेन से भी मुलाकात हुई शी जिनपिंग से, और अब हो रही है इनके जापानीज प्राइम मिनिस्टर से भी। इन्होंने साफ कहा कि जो आपकी गतिविधि बढ़ रही है मिलिट्री की हमारे साउथ चाइना सी में, या उसके ऊपर अगर आप आके कर रहे हो, तो जापान के पास अगर आप कर रहे हो तो ये गलत है, इसको आपको बंद कर देना चाहिए, because it is troubling all of us now. Let's not do that military adventurism. आप शांति से आप भी बैठो, हम भी शांति से बैठे। आप अगर परेशान करोगे, अपने वेजल्स मिलिट्री घुमाओगे तो हम भी कहीं से कम नहीं है। Our sophisticated technology will then see you.
तो पीस बनाने के लिए, एक सिक्योरिटी और पीस रखने के लिए लेट्स नॉट डू दिस. अच्छा, चाइना ने क्या किया, जापान से सारा सी फूड बैन कर दिया। वो इसलिए बैन कर दिया कि फुकुशिमा का पानी जापान ने अब ओशन में छोड़ना चालू किया, तो चाइना कह रहा है कि सब न्यूक्लियर रेडिएशन के शिकार हैं, अब मैं कोई सी फूड आपसे नहीं लूंगा। तो जापान के प्राइम मिनिस्टर ने यही बोला कि मैं खुद खा के आया हूं वहां का सी फूड और वो कोई ऐसा रेडिएशन नहीं है, आप गलतफहमी में हैं और ना ये भ्रम फैलाएं आप। ये जापानीज प्राइम मिनिस्टर का कहना है। हालांकि इंटरनेशनल जो एक आइडिया बना हुआ है वो अलग ही है। जापानीज प्राइम मिनिस्टर कोशिश कर रहे हैं इस चीज को जस्टिफाई करने का, पर अगर आप कोई भी नॉर्मली आइडिया देखें तो रेडिएटेड वाटर तो था ही वो और उसको रिलीज किया जा रहा है। एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी से ही रिलेटेड है, Modi warns against deep fakes, ask media to be on on guard. अब डीप फेक्स की चर्चा ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। एआई और सिंथेसिस को यूज करते हुए डीप फेक्स बनाए जाते हैं, मतलब कुछ ऐसे ऑडियो, वीडियो या इमेजेस बनाए जाते हैं जिसमें किसी एक इंसान का लगभग आप पूरा चरित्रण ही चेंज कर देंगे, उसके चेहरा बदल दें, उसका कुछ आप ऑडियो बदल दें, वीडियो बदल दें। अब इसको रियलिटी से भेदने में थोड़ी कठिनाई होती है, अभी हो तो जा रही है पर थोड़ी कठिनाई है। अगर ये सिंथेसिस और पावरफुल हो गया तो शायद भेदना भी मुश्किल हो जाएगा और लोग इसको गलत गलत प्रोपेगेंडा में यूज करेंगे, एक दूसरे के खिलाफ यूज करेंगे और कहीं ना कहीं किसी को ऑकवर्ड पोजीशन में लाके खड़ा कर देंगे, अनकंफर्टेबल पोजीशन लाके खड़ा कर देंगे। तो ये डीपफेक के ऊपर ऑलरेडी हम चर्चा कर चुके हैं और ये एआई का एक बहुत निगेटिव हथियार है जो मिल चुका है एआई को in the form of deep fakes. तो हम लोग को कोशिश करना है अपनी चीजों को उस हिसाब से रखें कि हम लोग उसको टैली कर पाए या पकड़ पाए कि कहाँ पे ये डल रहा है, कैसे डल रहा है। तो सोशल मीडिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि बस उसको मीडिएटर नहीं रहना है कि आप जाके यहाँ कुछ भी डाल दो, आपको ऐसा चेक करते रहना है कि कौन डीप फेक डाल रहा है, क्या ऐसा टेक्नोलॉजी उसमें यूज हुआ, और जल्दी से उस कंटेंट को हटाओ अगर कोई कंप्लेन आ रही है तो। ये बड़ा इंपॉर्टेंट इन्होंने कल कहा है। So these were the items that we had to study today, और इसके अलावा शायद ही एक दो कोई और इंपॉर्टेंट रहा होगा, पर ये पढ़ के अपने को निचोड़ निकालना था। और हम लोग मिलेंगे अभी upsc अनस्टॉपेबल्स पे, वहां पे इसका पूरा एनालिसिस देखेंगे। तो आप सभी का स्वागत रहेगा वहां पे। तब तक के लिए जय हिंद। और आपको बता दें, निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। जय हिंद।